जो लोग भी एयरटेल जियो के सिम इस्तेमाल करते हैं उनके लिए बहुत बड़ी बुरी खबर है, क्योंकि आप जानते हैं कल के दिन पे हमने एक वीडियो बनाई थी जिसमें आप लोगों को बताया था कि आप लोग जियो की सिम अगर इस्तेमाल करते हैं तो इसको जो रिचार्ज प्लान है वो काफ़ी ज़्यादा महंगे होने वाले हैं। उसी प्रकार से यहाँ पर एयरटेल के लिए एक नया प्लान आ चुका है जो कि अभी कब एक्टिवेट होगा और इस प्लान से आप कैसे बच सकते हैं और यहाँ पर क्या फाइव जी अनलिमिटेड डाटा बंद हो जाएगा, सारी चीज़ें के बारे में हम बात करेंगे। और जो रिचार्ज प्लान है वो हमारे महंगे हो गए हैं, अब ये चीज़ आप कैसे देखेंगे वो भी हम आपको बताएंगे। अगर इससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारी वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा ताकि आप इसके बारे में सीख पाएँ। ठीक है मेरे दोस्त, तो सबसे पहले देखिए आपको यहाँ पर करना क्या है। यहाँ पर आपको जो रिचार्ज प्लान अभी आपको दिखाई देते हैं, जैसे कि आप जानते हैं दो सौ पैंसठ रुपये में आपको अब वन जी बी और पर डे मिलेगा दो अट्ठाईस दिनों के लिए। और उसके साथ में बहुत सारे प्लान हैं, दो सौ निन्यानवे रुपये में आपको one point five G B वाला हो गया, यानी कि जो दो सौ उनतालीस का मिलता था उसी के साथ में यहाँ पर ये जो प्लान है हमारे वो काफ़ी ज़्यादा महंगे हो गए हैं। अभी जो उनतालीस रुपये का आप डाटा कराते हैं, पैंसठ रुपये का कराते हैं, नौ रुपये का कराते हैं, इनके ऊपर भी पाबंदी लगने वाली है। तो कौन सी पाबंदी लगेगी आज की इस वीडियो में हम जानेंगे। तो चलिए आपको सबसे पहले प्लान लिस्ट दिखाते हैं हम, जिसमें आपको यहाँ पर प्लान सब हमारे महंगे हुए हैं। तो सबसे पहले आप लोग देख पाएंगे यहाँ पर जो हमारा प्लान है वो एक है सेवेंटी नाइन रुपये का होता था हमारा प्लान, जो कि अब बढ़कर उनचास सॉरी निन्यानवे रुपये का हो जाएगा, जिसमें fifty percent more and talk time ninety nine rupees और यहाँ पर जो है आपको डाटा एंड पैक मिलेगा। ठीक है, और उसके साथ यहाँ पर जो हमारा एक सौ उनचास रुपये का प्लान होता था अट्ठाईस दिनों के लिए, वो अब हो जाएगा वन सेवेंटी नाइन का, और उसमें आपको unlimited calling sorry unlimited calling सौ S M S per day two G B data आपको मिलेगा। उसी के साथ में अगर जो दो सौ उन्नीस रुपये का अगर आप रिचार्ज कराते थे तो वो रिचार्ज हो जाएगा दो सौ पैंसठ रुपये का अनलिमिटेड कॉलिंग के साथ में, और वन जी बी डाटा आपको दिन में मिलेगा। यानी कि इस पर कई सारे रिचार्ज पे आपको उनचास रुपये पचास रुपये की बढ़ोतरी देखने के लिए मिल रही है। अब दो सौ उनचास रुपये का जो रिचार्ज था इसमें अट्ठाईस दिन की कॉलिंग मिलती थी आपको दो सौ निन्यानवे रुपये में, इसमें आपको one point five G B data और फाइव जी अनलिमिटेड मिलता था, लेकिन अभी इसको बढ़ाकर दो सौ निन्यानवे का कर दिया गया है। दो सौ अंठानवे का जो पैक करवाते थे तो तीन सौ उनसठ रुपये का कर दिया गया है। वैसे तो देखा जाए तो काफ़ी सारे प्लान बढ़ा दिए गए हैं। और यहाँ पर देख सकते हैं जो तीन सौ निन्यानवे रुपये का आप छप्पन दिन के लिए कराते थे उसी को रिचार्ज को बढ़ाकर चार सौ उन्यासी रुपये का करा दिया गया है। और यहाँ पर देख सकते हैं इसमें भी आपको one point five G B data मिलेगा, लेकिन दिन है छप्पन दिन। चार सौ निन्यानवे उनचास रुपये का जो आप रिचार्ज करा रिचार्ज प्लान कराते थे अपने सिम के ऊपर, वो प्लान अब आपका हो गया है पाँच सौ उनचास रुपये का, जिसमें आपको अनलिमिटेड कॉलिंग सौ एस एम डे और टू जी बी डाटा मिलेगा। और यहाँ पर देख सकते हैं तीन सौ उन्नासी रुपये का जो रिचार्ज कराते हैं चौरासी दिन के लिए चार सौ पचपन रुपये का अनलिमिटेड कॉलिंग के साथ में, वो भी आपको यहाँ पर चार सौ पचपन रुपये का हो चुका है। तो जो पाँच सौ अंठानवे रुपये का आप कराते थे उसके ऊपर सीधे दो सौ रुपये से भी ज़्यादा रुपये की बढ़ोतरी हुई है, यानी कि सात सौ उन्नीस रुपये का हो गया चौरासी दिन के लिए one point five G B data मिलेगा। और यहाँ पर जो छः सौ अंठानवे का कराते थे उसे आठ सौ उनतालीस रुपये का कर दिया गया है, यानी कि बहुत ज़्यादा रिचार्ज प्लान में बढ़ोतरी करी गई है। अब यहाँ पर क्या आपको फाइव जी मिलेगा या नहीं मिलेगा, तो देखिए दोस्त फाइव जी के लिए अभी इसमें कोई रूल निकल के नहीं आया है। जो रिचार्ज अभी आप दो सौ निन्यानवे से ऊपर कराएंगे उसमें आपको फाइव जी मिलेगा, अदरवाइज़ वो फाइव जी का सिस्टम बंद होने वाला है। ठीक है, अभी आप देख सकते हैं चौदह सौ अंठानवे रुपये का रिचार्ज है जो वो तीन सौ पैंसठ दिन चलता था, लेकिन अब वही सत्रह सौ निन्यानवे का होगा, जिसमें आपको चौबीस जी बी डाटा और सौ एस एम एस दिन का मिलेगा।
और यहाँ पर नेक्स्ट जो हमारा रिचार्ज प्लान है वो आप देख सकते हैं, यहाँ पर है जो चौबीस सौ अंठानवे रुपये का कराते थे उसे आप चौबीस सौ उनतीस सौ निन्यानवे रुपये का कर दिया गया है, दो G B data day, सौ S M S unlimited calling. अब यहाँ पर डाटा एडन पैक है जो आप अड़तालीस रुपये का कराते थे उसे अट्ठावन रुपये का किया गया है, जो अंठानवे रुपये का कराते थे एक सौ अठारह रुपये का किया गया है, जो दो सौ इक्यावन रुपये का कराते थे उसे तीन सौ एक रुपये का किया गया है। यानी कि इन प्लानों में बहुत ज़्यादा बढ़ोतरी की गई है। अगर आप इससे बचना चाहते हैं तो आइए मैं आपको एक तरीका बताता हूँ जिससे आप इनसे इन प्लानों से बच सकते हैं। जब आप रिचार्ज कराने के लिए जाते हैं तो आप अनलिमिटेड पैक को सेलेक्ट करिए और सेलेक्ट करने के बाद अभी सॉरी यहाँ पर देखिए आप अनलिमिटेड पैक को सेलेक्ट करिए और सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको आना है टू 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 अनलिमिटेड में। और यहाँ पर देखिए जो उनतीस सौ निन्यानवे रुपये का प्लान है दो जी बी पर डे मिलेगा, उसे बढ़ाकर अभी बहुत ज़्यादा कर दिया गया है। तो इसमें आप इस प्लान को अगर पूरे साल के लिए करवा लेते हैं तो आपको फाइव जी डाटा भी मिलेगा, टू जी बी भी मिलेगा और ये प्लान आपका एक्टिवेट माना जाएगा। और जो और प्लान है ये महंगे होने वाले हैं, तो इन प्लान को अगर आप एक साथ में करा लेते हैं तो ये प्लान आपके लागू माने जाएंगे और फाइव जी डाटा भी आपका अनलिमिटेड चलेगा। वैसे फाइव जी डाटा जो है आपका चलता रहेगा, लेकिन कुछ प्लान के साथ इसको रिमूव कर दिया गया है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। राधे राधे।